तो दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे H P T G T art TET के चौथे पार्ट की, जो है Psychology सेक्शन। तो अगर अभी तक आपने इसके तीन पार्ट को नहीं देखा तो आप उन्हें भी देख सकते हो। तो चलिए देखते हैं आज के प्रश्न को। तो पहला प्रश्न पूछा गया था Psychology का, बुद्धि की स्पीयरमैन परिभाषा में जी कारक है। तो जो यहाँ पर सही जवाब होगा तो वो होगा विकल्प सी, सामान्य बुद्धि को। सी सही विकल्प होगा। अगला प्रश्न है, एक पाँच वर्षीय बालक की मानसिक आयु छः वर्ष है तो उसकी बुद्धि लब्धि क्या होगी? तो जो उसकी बुद्धि लब्धि होगी तो वो होगा विकल्प ए एक सौ बीस। अगला है तीसरा प्रश्न। तो प्रश्न पूछा गया है, बाल केंद्रित शिक्षा का समर्थन निम्नलिखित में से किस विचारक द्वारा किया गया? तो जो इसका सही विकल्प होगा तो वो होगा विकल्प डी, जॉन ड्यूवी के द्वारा। अगला प्रश्न है चौथा। तो प्रश्न पूछा गया है, गेट्स के अनुसार अनुभव द्वारा व्यवहार में परिवर्तन ही डैश है। तो जो यहाँ पर सही विकल्प होगा तो वो होगा विकल्प सी, अधिगम या सीखना। अगला प्रश्न है पांचवा। तो प्रश्न पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सा बुद्धि का सिद्धांत हार्वर्ड गार्डन द्वारा दिया गया था? तो पांचवे का सही विकल्प होगा डी, बहुबुद्धि सिद्धांत। अगला है छठा। तो प्रश्न पूछा गया है, सभी के लिए विद्यालय में सभी के लिए शिक्षा निम्नलिखित में से किसके लिए प्रचार बाकी हो सकता है? तो जो यहाँ पर सही विकल्प होगा तो वो होगा छठे का बी, समावेशी शिक्षा। अगला प्रश्न है सातवां, डिस्कैलकुलिया नामक अधिगम अशक्तता संबंधित है। तो जो यहाँ पर सही विकल्प होगा तो वो होगा विकल्प बी, गणितीय विकार से। अगला प्रश्न है आठवां। तो प्रश्न है, जब कोई परीक्षण व्यक्ति की योग्यता का मापन निरंतर और सही रूप में करता है तो वह परीक्षण कहलाता है। तो आठवें का सही विकल्प होगा बी, विश्वसनीय। अगला है नौवां प्रश्न। तो प्रश्न पूछा है, निम्नलिखित में से कौन सा वस्तुनिष्ठ प्रश्न है? तो नौवें का सही विकल्प होगा डी, सही या गलत। अगला प्रश्न है दसवां। तो प्रश्न में पूछा गया है, विशेष आवश्यकता वाले बच्चों को शिक्षा प्रदान की जानी चाहिए। तो दस का सही जवाब होगा विकल्प ए, अन्य सामान्य बच्चों के साथ।
अगला प्रश्न है ग्यारहवां, तो पूछा गया है एक विद्यार्थी द्वारा विज्ञान की कक्षा में सीखी गई अवधारणा का उपयोग सामाजिक विज्ञान की कक्षा में किया गया, यह एक प्रकार का है। तो जो ये होगा तो वो होगा धनात्मक अधिगम स्थानांतरण, विकल्प ए। अगला प्रश्न है बारहवां, तो प्रश्न में पूछा गया है व्यक्तिगत विभिन्नताएं पाई जाती हैं। तो व्यक्तिगत विभिन्नताएं पाई जाती है बारह का डी, उपयुक्त सभी में, अर्थात बुद्धि में भी पाई जाती है, अभिवृत्ति में भी और लैंगिक भिन्नता में भी। तो बारह का डी बिल्कुल सही होगा। अगला प्रश्न है तेरह, तो प्रश्न में पूछा गया है बालक की मानसिक आयु व शारीरिक आयु दोनों सात वर्ष हैं, उसे किस वर्ग में वर्गीकृत किया जाएगा? तो तेरह का सही जवाब होगा विकल्प ए, सामान्य से कम बुद्धि। अगला प्रश्न है चौदह, तो प्रश्न पूछा गया है निम्नलिखित में से क्या एक प्रतिभाशाली शिक्षार्थी की विशेषता है? तो चौदह का सही होगा विकल्प बी, यदि कक्षा की गतिविधियां पर्याप्त रूप से चुनौतीपूर्ण नहीं हो तो वह कम उत्तेजित महसूस कर सकता है और ऊब सकता है। प्रश्न है पंद्रह, कथानक संप्रत्यक्षण परीक्षण TET एक प्रक्षेपी तकनीक है जिसका उपयोग डैश के मापन के लिए किया जाता है। तो ये होगा विकल्प ए, व्यक्तित्व। अगला प्रश्न है सोलह, विकास के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? तो सोलह का सही विकल्प होगा बी, विकास उकसाने या बढ़ावा देने से नहीं होता। अगला प्रश्न है सतारह, तो प्रश्न पूछा गया है विकास की गति एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में अलग अलग होती है परंतु ये डैश स्वरूप का पालन करती है। तो सतारह का सही होगा विकल्प सी, अप्रत्याशित। अगला है अठारह, मनोविज्ञान में सबसे पुरानी विधि है। तो अठारह का सही होगा विकल्प ए, आत्म परीक्षण या आत्मनिरीक्षण। अगला है उन्नीस, मनोविज्ञान की प्रथम पुस्तक किसने लिखी थी या किसके द्वारा लिखी गई थी? तो उन्नीस का सही विकल्प होगा विकल्प बी, विलियम जेम्स। अगला प्रश्न है बीस, आनुवंशिकता के असली वाहक हैं। तो बीस का सही विकल्प होगा ए, गुणसूत्र। अगला है इक्कीस, तो प्रश्न पूछा गया है प्रयास एवं त्रुटि का सिद्धांत किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था? तो इक्कीस का सही विकल्प होगा सी, थॉर्नडाइक के द्वारा।
अगला है बाईस, उस सिद्धांत का नाम बताइए जो समस्या के आकस्मिक समाधान की वकालत करता है। तो बाईस का सही जवाब होगा विकल्प बी, सूझ का सिद्धांत। अगला प्रश्न है तेईस, तो प्रश्न में पूछा गया है, शिक्षक ने रीता से कहा कि उसने गृह कार्य पूरा नहीं किया है अतः उसे खेल की कक्षा से वंचित रखा जाएगा, यह उदाहरण है। तो तेईस का सही विकल्प होगा सी, नकारात्मक पुनर्बलन का। अगला है चौबीस, तो प्रश्न पूछा गया है, फ्राइड के अनुसार व्यक्तित्व का कौन सा तत्व सुखवादी सिद्धांत पर कार्य करता है? तो जो चौबीस का सही जवाब होगा तो वो बी होना चाहिए। अगला है पच्चीस, तो प्रश्न है, आउट ऑफ द बॉक्स चिंतन किससे संबंधित है? तो पच्चीस का सही विकल्प होगा सी, अपसारी चिंतन। अगला प्रश्न है छब्बीस, वाइगोत्स्की के अनुसार सीखने को पृथक नहीं किया जा सकता। तो जो छब्बीस का सही होगा तो वो होगा डी, उसके सामाजिक संदर्भ से। अगला प्रश्न है सत्ताईस, तो प्रश्न है, प्रचलित योजनाओं में से नई जानकारी जोड़ने को किस नाम से जाना जाता है? तो सत्ताईस का सही होगा डी, संगठन। सत्ताईस का डी, वुडवर्थ का। अगला है उनतीस, समाजीकरण की प्रक्रिया में शामिल है। तो उनतीस का सही जवाब होगा विकल्प सी, समाज के मानदंडों का अनुकूलन। अगला है तीस, तो प्रश्न पूछा गया है, पियाजे ने शैशवावस्था को कहा है। तो ये कहा है संवेदी प्रेरक अवस्था, विकल्प ए। तो ठीक है दोस्तों, यहाँ पर हमारे Psychology सेक्शन समाप्त हो जाता है। अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। साथ में बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको नए अपडेट मिलते रहे। तो ठीक है दोस्तों, यहाँ पर हमारी वीडियो का समापन हो जाता है। जल्दी आपसे मुलाकात होगी एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।